आप सभी प्रिय दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है। आपके लिए लेके आए हैं Reliance Communications के बारे में एक एनालिसिस, और अगर आप इसको सही तरह यूज करें तो ये आपको लखपति बना सकता है। आइए चलकर विश्लेषण करते हैं। एक मल्टीपल सेगमेंटेड सेक्शन है। पहले सेक्शन में बात करेंगे Reliance Communications की बेसिक फंडामेंटल व्यूज के बारे में। क्या है करंट शेयर होल्डिंग पैटर्न? आइए सबसे पहले मार्केट कैप ही देख ली जाए। मार्केट कैप की दृष्टि से करीब 500 करोड़ की कंपनी है, तो एक ये Penny Stock कह सकते हैं या फिर एक स्मॉल कैप कह सकते हैं, जो भी आपको कहना है कहिए। 2% से ज्यादा हमारे चैनल का रिकमेंडेशन नहीं होगा इस पे निवेश करने के लिए। शेयर होल्डिंग पैटर्न में देखा जाए तो पब्लिक के पास में यहां पर 89% की होल्डिंग है, प्रमोटर के पास में बहुत ही कम होल्डिंग रह गई है, 5% के आसपास होल्डिंग रह गई है, क्योंकि सारे के सारे प्लेज शेयर थे वो निकल चुके हैं। डीआईआई के पास में यहां पर करीब 5% के आसपास होल्डिंग है, जो कि वो प्लेज शेयर थे वो अब डीआईआई के गले पड़े हुए हैं, तो ये उस हिसाब से थोड़ा सा चैलेंजिंग है। देखिए डेप्ट की वजह से यहां पर टोटल 26,000 करोड़ का इंडियन बैंक्स को लेते हैं और इसमें एसबीआई के पास सबसे ज्यादा है। SBI is leading that particular company, और यहां पर इन्होंने कहा है कि जो सारे के सारे क्रेडिट मिलकर 86,000 करोड़ की इनके पास में डेप्ट है, तो डेप्ट की पोजीशन बहुत ज्यादा है यहां पर इस कंपनी के साथ में। अब होगा क्या कि यहां पर रेजोल्यूशन प्लान के अकॉर्डिंगली, यहां पर गवर्नमेंट के गाइडेंस के अकॉर्डिंगली सबसे पहले एजीआर के ड्यू दिए जाएंगे, जो कि अभी उसमें कैलकुलेशन एरर भी है as as per the auditors there, तो वो कैलकुलेशन एरर अगर ठीक हो जाती है तो यहां पर डेप्ट और ड्यू की क्वांटम को थोड़ा सा कम किया जा सकता है। RCOM ने फाइल बैंक्रप्सी के लिए कर दिया है फरवरी 2019 में, जैसा आपको पता ही है। और यहां पर जब दोनों भाइयों में स्प्लिट हुआ था तो छोटे भाई को रिलायंस पावर, Reliance Communications मिली थी, और Reliance Communications का हाल तब से बुरा है, डेप्ट ज्यादा होने की वजह से डेप्ट को कंट्रोल नहीं कर पाए। बट उनका यहां पर रिवाइवल प्लान चल रहा है डेप्ट को पे पे करने के लिए। देखिए इनके पास में तीन चार चीजें ऐसी हैं जो इनको अच्छे पोजीशन पर लेके आ सकती हैं। सबसे पहले अगर बात करें तो इनके पास में 4G data services available है, तो कोई भी ऑपरेटर जो 4G में अभी कम सर्विस एरिया है इनके नेटवर्क को खरीद सकता है, इनके बैंडविड्थ को खरीद सकता है। फिक्स लाइन कम्युनिकेशन प्रोवाइड करते हैं, और जो सबसे इंपॉर्टेंट हमारे हिसाब से है वो डाटा सेंटर, इसके बारे में आगे बात करेंगे। और ये एंटरप्राइज सोल्यूशन प्रोवाइड करते हैं, और सी केबल नेटवर्क का भी इनके पास में ऑप्शन है। आपको शायद याद ही हो 2002 में जब इंडिया का टेलीकॉम रेजोल्यूशन आया तो सीडीएमए टेक्नोलॉजी में फोन लेके आ रहे थे लोग बाग, अपना राशन कार्ड लेके आ रहे थे, और वो भी सम रॉन्ग नंबर्स, और राशन कार्ड के होते हुए वो एड्रेस गलत हो रहा या कैसे भी हुआ, और वहां पर उनको फोन मिल गया जिससे वो लोग इंटरनेशनल कॉल कर रहे हैं, पीसीओ की तरह से उसको यूज किया जा रहा है। तुम मुझे पैसे दो, मैं तुम्हारी फोन कर पे बात कराऊंगा, जितनी मर्जी बात करो, तो इस तरह से। और उसके बाद में वो फोन फिर सी में डंप कर दिया गया। तो इस तरह की पोजीशन थी। और उसके बाद में यहां पर ऐसी सिचुएशन आई कि अब यहां पर डेप्ट का रिजोल्यूशन खत्म हो गया है। अब यहां पर जो Supreme Court ने यहां पर फैसला लिया है इसके लिए उन्होंने कहा है कि पर्सनल गारंटी जो है, अगर बैंक में किसी ने देकर अपनी तरफ से लोन लिया है तो उसकी जो संपत्ति है उसको कुर्की की जा सकती है। यहां पर अगर हम बात करें एसबीआई के साथ में इन्होंने अनिल अंबानी जी ने अपना पर्सनल गारंटी बनकर करीब करीब 1200 करोड़ रुपया लिया था। तो अब वो उनकी कुछ एसेट चाहें तो एसबीआई यहां पर बेच सकती है as per this new ruling, but Reliance इसको चैलेंज करेगा। रिलायंस जियो की दोनों भाइयों की मिलीभगत है। देखिए Reliance Communications का नेटवर्क रिलायंस जियो यूज करके अपने लार्जेस्ट नेटवर्क बन रहा है एशिया में, और उसके बाद में दोनों मिलकर भी एजीआर ड्यू नहीं दे पा रहे हैं। ये कोई अच्छी बात नहीं है। देखो आपने अगर यूज किया है तो इसका ड्यू तो आपको देना चाहिए, ये गलत बात है। सेक्शन टू में चलते हैं। देखिए यहां पर नो रिजोल्यूशन प्लान होगा, जिसके चलते हुए एजीआर ड्यू जो है छब्बीस हजार करोड़ वो सब पानी में चले जाएंगे। इसलिए Reliance Communication will file against the order. और यहां पर जो इनकी कैलकुलेशन मिस्टेक है एजीआर ड्यूज में, वो भी इसको चैलेंज कर रहे हैं, जिसके चलते हुए यहां पर कुछ रिवाइवल की उम्मीद आ रही है। Please consult financial adviser before investing in trading. अब अगर थर्ड खबर की तरह एरिक्सन सागा जो चल रहा है, देखिए आपको पता है 2013 में एरिक्सन के साथ मास्टर एग्रीमेंट बना था उन्होंने, पर वहां पर फिर 2016 में ओवरड्यू हुए, जियो का डिस्प्यूट हुआ और एरिक्सन ने टर्मिनेट कर दिया कॉन्ट्रैक्ट 2017 में। एनसीएलटी के पास गया, फिर 1100 करोड़ रुपए का ड्यू के बाद में दोनों ने यहां पर लिया है और इनके भाई ने इनकी सर्वाइवल के लिए हेल्प की थी वहां पर उस टाइम पर, वरना ये जेल में चले जाते। देखिए आपको पोर्टफोलियो मैनेजमेंट अलग अलग में करना है और स्मॉल कैप में दो परसेंट ज्यादा नहीं। हमारा पोर्टफोलियो साइज 81% ग्रो किया है दो महीने में, उसकी सारी डिटेल बताएंगे। अब यहां पर जो इनकी हमें सबसे अच्छी पोजीशन एसेट लगती है वो इनके डाटा सेंटर है। डाटा सेंटर में क्या होता है, अब देखिए लोकलाइजेशन होगा डाटा का। लोकलाइजेशन का मतलब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बोलेगी कि यहाँ का डाटा बाहर नहीं जा सकता है। अमेजन के पास में अगर डाटा रख रहे हैं तो अमेजन को डाटा सेंटर यहाँ पे लेना पड़ेगा और उसके लिए Reliance Communications जैसी कंपनी ही उनको हेल्प करेंगी। तो इनकी डिमांड अच्छी रहेगी आगे, जो कि एक लॉन्ग टर्म के लिए हमारे हिसाब से इस कंपनी में बढ़िया काम बन सकता है। आपको एक चीज समझनी है, जब भी आप स्मॉल कैप में निवेश करें तो दो परसेंट का नियम इसलिए है ताकि आपकी वेल्थ प्रोटेक्शन रहे अगर किसी वजह से ये bankrupt जाने में bankrupt हो जाए, क्योंकि यहाँ पर डेप्ट की बहुत ज्यादा पोजीशन है। आइए चलकर जरा टारगेट की बात करते हैं। टारगेट हमारे हिसाब से दस रुपए का है और जो खरीदने का व्यू देखें, अगर इसका वीकली चार्ट देखें तो यहाँ पर मई, जब मार्च में खत्म इसका कोविड का चैलेंजेस आई थी, तो इन्होंने जो लो बनाया उस टाइम पर साठ पैसे के आसपास और हाई एक रुपया, तो काफी टाइम इसने साठ पैसे और एक रुपए के बीच किया और यहां से देखिए सीधे उठकर ये हाई जो बनाया है तीन रुपए चालीस पैसे तक हाई बनाया है। उसके बाद अच्छा कंसोलिडेशन अब हो चुका है। यहां पर ये वीकली चार्ट पर देख रहे हैं बहुत अच्छा कंसोलिडेशन बन चुका है ये यहां पर। तो ये यहां से हमारी उम्मीद है टेक्निकल बेसिस पर अब ये ऊपर जाने के लिए तैयार है। जैसे ही कोई भी खबर पॉजिटिव आती है एनसीएलटी रेजोल्यूशन के प्लान के रेफरेंस में, तो ये इस स्टॉक को एक बड़ा ट्रिगर देगी जो इसको ऊपर लेके जाएगा। बुलिंजर बैंड की तरफ से देखें तो बैंड भी थोड़ा सा ऊपर की तरफ को चलने लगा है, जो कि एक बहुत अच्छी पोजीशन बना के आएगा यहाँ पर लॉन्ग टर्म की दृष्टि से। आप चाहें तो दो परसेंट अपना कैश इसमें निवेश कर सकते हैं। दस रुपए का टारगेट आने वाले दो साल के अंदर ये आपको टारगेट मिल जाना चाहिए। अगर कोई क्वेश्चन है दोस्तों कमेंट बॉक्स में डालिए, और अगर आपका पोर्टफोलियो साइज पच्चीस लाख या उससे ज्यादा है और रीजनेबल कैश है तो आप हमसे मैनेज सर्विस ले सकते हैं। निल कॉस्ट आपके ऊपर प्रॉफिट शेयरिंग बेसिस पर। हमारे चार वीडियो प्रस्तुत हैं। अपना समय देने के लिए धन्यवाद। वीडियो लाइक कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत, बाय।